हेलो फ्रेंड्स, इससे पहले एपिसोड में मैंने आपको बताया था कि कैसे हम किसी प्रोजेक्ट को बनाते हैं। अब मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम सीक्वेंस की सेटिंग करते हैं। यहाँ पे हम जाते हैं, यहाँ पे जाने के बाद हमें क्या दिखता है, एक सीक्वेंस मेनू दिखता है ये, जिसको हम कंट्रोल N भी कह सकते हैं। जब यहाँ पे सीक्वेंस पे हम क्लिक करेंगे इस पॉइंट पे, तो हमारे सामने ये ऑप्शन निकल के आते हैं। इसमें क्या है, सीक्वेंस प्रेजेंट में क्या है, आपको अलग अलग मोड दिए हुए हैं, जैसे कि ARI video editing के मोड होते हैं, DV पाल स्टैंडर्ड में अगर आपने करना है, या वाइड स्क्रीन लेना है। वाइड स्क्रीन का मतलब होता है 16:9 का रेशो होता है। ये यहाँ आप देखते हैं कि एडिटिंग फायरवॉल के थ्रू आप वीडियो एडिट करते हैं या कैप्चर करते हैं, या एडिटिंग मोड DV NTSC में लेते हैं। अब यहाँ पे ऑडियो सेटिंग है। ऑडियो सेटिंग में ये आपको अलग अलग मोड दिए हुए हैं। ये आपका DV पैल है, अगर आप DV format में एडिट करना चाहते हैं तो DV format में एडिट कर सकते हैं, यहाँ से चूज़ कर लीजिए। 720 बाई 576 का रेशो होना चाहिए, 576, और फ्रेम रेट आपका हमेशा होना चाहिए 25 फ्रेम पर सेकंड के हिसाब से। ये स्टैंडर्ड आ गया आपका। उसके बाद आता है आपका DV Cipro का। DV Cipro की आप सेटिंग कर सकते हैं। HDV की सेटिंग आपका ये होती है, जिसमें 25 फ्रेम पर सेकंड के हिसाब से होता है। इसमें आपका अलग अलग मोड दिए हुए हैं, तो जैसे भी आप चाहें अपनी सुविधा के अनुसार सेट कर सकते हैं। यहाँ पे ये देखिए, यहाँ पे जैसे ही मैं इसको सेट कर रहा हूँ इस जगह पे, तो ये अलग अलग फाइल फॉर्मेट और वीडियो फॉर्मेट चेंज हो रहा है। ये देखिए, ये देखिए, ये देखिए। अब ये 25 फ्रेम पर सेकंड का आ गया है। इसका रेशो चाहें तो आप चेंज कर सकते हैं। ये सेटिंग आ गई आपकी। एडिटिंग मोड में अगर आप सेटिंग रखना चाहते हैं तो इतनी सेटिंग है, चाहे आप इसको कस्टम कर दीजिए। कस्टम में करने के लिए आपको 19 बाई 20 का प्रोजेक्ट बनाने के लिए ये 19 बाई 1080 का हमेशा प्रोजेक्ट रखेंगे आप। पिक्सल्स रेशो या हमेशा स्क्वायर पिक्सल्स पे रखेंगे। और यहाँ पे करने के बाद ये देखिए ऑटोमेटिक आपकी सेटिंग चेंज हो गई है।
ये ट्रैक ऑडियो आपकी यही रहेगी सेम स्टैंडर्ड में। यहाँ पे आप चेंज करना चाहते हो, स्टूडियो सब मिक्स करना चाहते हो तो मिक्स हो जाएगी, और स्टैंडर्ड अगर आप रखना चाहते हैं तो आपका स्टैंडर्ड में आ जाएगा। तो इस पे करने के बाद में हम क्या करेंगे, इसको अभी हमने जो सेटिंग रखी है इसकी HDV में रखी है और इसको हम ओके कर देते हैं। जब हम ओके करते हैं तो ये आपके सामने सीक्वेंस की टाइमलाइन बन के आ जाती है। जब सीक्वेंस की टाइमलाइन आपके सामने आ जाती है तो इस पर हम कुछ भी एडिट कर सकते हैं। तो इससे आगे वाले एपिसोड में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे हम सोर्स मॉनिटर, प्रोग्राम मॉनिटर और प्रोजेक्ट पैनल में काम करते हैं। तो तब तक के लिए please keep watching my tutorial on the YouTube channel.